नमस्कार, Yoga Guru Dheeraj चैनल में आप सभी साधकों का स्वागत है। भोजन और उसका पाचन एक महत्वपूर्ण चीज है जो हमारे सिस्टम में घटित होती है। अगर हम सब कुछ किए लेकिन भोजन का पाचन अवशोषण सही तरीके से ना हो तो ये जो जीवन खड़ा हो रहा है, बढ़ रहा है, विकसित हो रहा है, उसमें ब्रेक लग जाए। हमारे कई ऑर्गन सही तरीके से काम नहीं कर पाएंगे, तंत्रों को सही तरीके से ऊर्जा नहीं मिल पाएगी। इसलिए बहुत जरूरी है कि भोजन का पाचन और उसका अवशोषण सही सही तरीके से सुनिश्चित हो, और योग उसमें बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। एक ऐसे समय में जब हम किसी भी तरह की एक्टिविटी से दूर हैं और तनाव हर दिन का बढ़ता जा रहा है, तो मानसिक जो तनाव है और दिन भर जो हम ऐसी एक्टिविटी में लगे हुए जिससे ब्रेन की खपत ज्यादा हो रही है, वो हमारे सिस्टम में सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम यानी सूर्य नाड़ी को एक्टिवेट कर रहा है, और उस सूर्य नाड़ी के कारण हमारा डाइजेस्टिव फायर अग्नि, जठराग्नि कमजोर हो रही है, पाचन शक्ति कमजोर पड़ रही है और पेट आंत से संबंधित चाहे Colitis हो, IBS हो या दूसरे तरह की अपचन की समस्या बढ़ती जा रही है। हर एक से दो दूसरा व्यक्ति इस समस्या से पीड़ित है। आज का सीक्वेंस ऐसा है जो आपको इन समस्याओं से दूर करेगा, या आप अगर नियमित इसको ध्यान में रख करके जीवन में ढाल लें तो भविष्य में कभी समस्या से आप दो चार नहीं होंगे। तो सबसे पहले हम आज बताने जा रहे हैं कि भोजन करने जाएं तो उससे पहले एक दो चीजें क्या करें और भोजन के बाद क्या करें। इसको अगर, और इसमें आपको ज्यादा समय नहीं, पांच मिनट शुरुआत में देना है और इसी तरह का दस पांच मिनट आपको बाद में देना है भोजन के बाद। और आपकी ये स्वास्थ्य पंद्रह से बीस मिनट में आपकी सेहत और भोजन का पाचन व्यवस्था सुदृढ़ हो जाएगा। तो मुझे विश्वास है कि आप इसको करेंगे। सबसे पहले भोजन अगर आप करने जा रहे हैं उसके ठीक पहले दो से पांच मिनट पहले आप वज्रासन में इस तरह से बैठें। अगर वज्रासन में बैठने में दिक्कत हो तो सुखासन में भी, यानी पालथी मार के जो बैठते हैं वैसे करें। सांस लें, पहला चीज यही करें। सांस छोड़ते हुए आगे की ओर झुक जाए और बालक आसन की पोजीशन में हाथ को साइड में रख सकते हैं। अगर सिर नहीं लगता हो तो हाथ का सपोर्ट दें। यहां पर दो तीन मिनट रुके, कम से कम एक मिनट रहने की गुजारिश है। सांस छोड़ते हुए जाना है, आंखें बंद कर लिया और फिर नॉर्मल सांस लेते छोड़ते रहेंगे। ये आसन क्यों मैंने जोड़ा, देखने में ये सहज है। अगर किसी को यहां पे प्रेशर आ रहा है तो कपड़ा लगा सकते हैं, कंबल रख सकते हैं, तो प्रेशर नहीं आएगा, या पांव की उंगलियां अंदर कर लें। यह आसन की उपयोगिता यही है कि जब आप, एक तो वज्रासन से आप जानते हैं कि जठराग्नि एक्टिव होती है, भोजन के बाद भी इसलिए करते हैं। दूसरा क्या होगा, जब आप आगे झुकते हैं तो आंतरिक पेट के अंगों का मसाज होता है। आज के युग में हम बैठ के काम करते रहते हैं, कंप्यूटर पे, लैपटॉप पे, मोबाइल पे, सारा चीज, तो ब्लड का सर्कुलेशन इधर ज्यादा नहीं बढ़ता है। तो आप इस तरह से जब करते हैं तो सर्कुलेशन ब्लड का बढ़ जाता है, तो डाइजेस्टिव फायर अतिरिक्त प्राण ब्लड के आने से इंप्रूव होता है, इसलिए ये आसन इंपॉर्टेंट है। और तीसरा जो महत्वपूर्ण बात है कि आगे झुकने से ब्लड का फ्लो सिर के तरफ आता है। बालक आसन मन की शांति को देता है, और जब तक आप शांत नहीं होंगे चंद्र नाड़ी नहीं बढ़ेगी, चंद्र नाड़ी नहीं बढ़ेगी तो डाइजेशन कमजोर रहेगा। ये कनेक्टेड, जितना ज्यादा शांत उतना ज्यादा डाइजेशन अच्छा, जितना तनाव जितना गुस्सा उतना कम डाइजेशन कमजोर, अपचन की समस्या। इसीलिए IBS इसीलिए होता है, इरिटेबल बॉवेल सिंड्रोम, उसका कारण यही। तो एक आसन ये, इसी में आप चाहें तो जोड़ सकते हैं मंडूक आसन, यानी इस तरह से अंगूठे को रखिएगा, सांस लीजिएगा और सांस छोड़ते हुए आगे की ओर झुक जाइए, एकदम बालक आसन की तरह। बस स्थिति क्या हो गई, अंगूठे को मैंने यहां लगा दिया, यहां पर भी तीस सेकेंड एक मिनट रुकिए, वापस आ जाइए। अगर बैठने में दिक्कत है, घुटने की समस्या है, तो सुखासन में इसको करें। तो ये दो इंपॉर्टेंट आसन है। तीसरा इंपॉर्टेंट आसन है कि ट्विस्टिंग। पेट को जितना आप ट्विस्ट कराएंगे ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ेगा और टॉक्सिक यानी जो जहर आंतों में या सेल में विजातीय पदार्थ, उसको कहते हैं हिंदी में, विजातीय पदार्थ आपका बाहर जाएगा, तो उतना पाचन अंगों में भोजन को, यानी आंत क्या करता है, जैसे स्टमक में आप भोजन किए, अब वो बड़ी आंत में आएगा, बड़ी आंत में भोजन का अवशोषण होता है, यानी उसका असली रस निकाल लिया जाता है और जो अवशिष्ट पदार्थ जिसको हम मल कहते हैं, वो मल जो है आप शौच से बाहर कर देते हैं। तो अवशोषण नहीं हो तो हुआ क्या, भोजन गया लेकिन अवशोषित नहीं हो पा रहा है। तो इसके लिए ट्विस्टिंग इंपॉर्टेंट है। कैसे करेंगे एक इंपॉर्टेंट ट्विस्टिंग, इसके अलावा भी दो तीन जोड़ सकते हैं, लेकिन एक कम से कम करें। पांव को आगे रखिए, एक को बेंड कीजिए, दूसरे साइड रख दीजिए, लेफ्ट वाले पांव को मैंने बेंड करके पीछे किया, सांस लिया, स्पाइन लंबी किए, हाथ को इस तरह से पकड़े, अंगूठा ये एल्बो आ गया घुटने के साथ, हाथ को थाई के साथ, राइट वाला हाथ को पीछे, सांस लिए, स्पाइन लंबी किए, सांस छोड़ते हुए नाभि से ट्विस्ट किए। यही जरूरी है, आंत भी ठीक होगा और पेट भी ठीक रहेगा। उदर उदर भाग और पेट, ये लीवर किडनी के लिए भी अच्छा है, एक साथ कई लाभ होगा। अब सांस लेते छोड़ते रहिए। जिनको और ज्यादा डीप करना, एल्बो को नी के अगेंस्ट से ले जाए, हथेली को आप आशीर्वादी मुद्रा में रखें और ट्विस्टिंग को डीप करें और इसी प्रक्रिया को दूसरे साइड भी आप करें। कितना सेकेंड रुकना है, स्पाइन सीधी रखिएगा, सांस छोड़ते हुए ट्विस्ट कीजिएगा और रुकना है आपको पांच से दस ब्रीदिंग लंबी गहरी। और दूसरे साइड, यहाँ समय की अवधि ताकि आपको ज्यादा ना लगे, मैं दूसरी साइड एंड दिखा रहा हूं, आप करेंगे। उसके बाद भोजन करने के लिए बैठेंगे, दो चार मिनट शांत होके भोजन लगा लिए। भोजन जब मन शांत हो गया उससे पहले मंत्र चंड करें। मंत्र चंड कोई भी हो सकता है, या कुछ नहीं हो तो दो तीन मिनट शांति से बैठ जाइए, भगवान को धन्यवाद दीजिए आज के भोजन के लिए और भोजन को धीरे धीरे चबा चबा करके शांति से खाइए। जैसा भी भोजन बना है प्रेम पूर्वक ईश्वर को अर्पित करते हुए कीजिए। भोजन के बाद क्या करें, अब दूसरा एपिसोड शुरू होता है। भोजन के बाद सबसे भोजन करने के बाद थोड़ी देर शांत होके उदर के हिस्से में अपने ध्यान को लगाइए। इससे मन की शांति ज्यादा होगी, भोजन स्टेब्लिश्ड होगा, अच्छी तरह से एडजस्ट होने लगेगा पेट के अंदर, तो अतिरिक्त Gas Acid की समस्या से निजात मिलेगी। आपका मन जैसे शांत होता है, जो भी गलत चीज होगी वो जगह पा करके बाहर निकल जाती है और भोजन का पाचन अच्छी तरह से होगा। पहला कार्य ये करना है। दूसरा कार्य, भोजन के बाद आप वज्रासन में बैठ सकते हैं अगर घुटने में कोई समस्या नहीं है, नहीं तो सुखासन में आप करें। इसके अलावा आप ओंकार चांटिंग कर सकते हैं, जैसे लंबी गहरी सांस लिए, धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए ओ, फिर धीरे धीरे सांस आते हुए खींचना नहीं है सांस को, आराम से लेने दिए शरीर को। फिर ओंकार के भ्रामरी कर सकते हैं, कान बंद करके या बैठे हुए सांस लेंगे। भ्रामरी में क्या होता है, सांस लिए फिर साउंड निकालेंगे, ऐसा कई बार करेंगे। कितना बार करना है इसका कोई सीमा नहीं, जितना आपको अच्छा लगे, जितना समय की मर्यादा हो आपके पास। अब मैं लॉजिक बताता हूं। वशिष्ठ योग हमेशा लॉजिक है, मैं कह रहा हूं इसीलिए आपको फॉलो करना ऐसा नहीं। जब आप भोजन करके ऐसा करते हैं, ओंकार और भ्रामरी, और आगे भी बता सकता हूं कि क्या क्या और प्राणायाम कर सकते हैं, तो मन शांत हो जाता है, क्योंकि प्राणायाम मन को शांत कर देता है। मन से क्या होता है कि ऊर्जा आपकी बाहर जा रही है। मन जहां जहां लगेगा, सोच में, विचार में, कार्य में, वहां ऊर्जा जाएगी। अभी आप जा नहीं रहा है तो वही ऊर्जा भोजन के पाचन में लग जाएगा, तो भोजन जल्दी पचेगा, अच्छे से उसका अवशोषण होगा, ये फायदा है। इसीलिए भोजन के बाद जो आपको कहते हैं प्राणायाम नहीं करना चाहिए, वो गलत बता रहे हैं। प्राणायाम कौन सा नहीं करेंगे, कपालभाति भूल से ना करेंगे, भस्त्रिका नहीं करेंगे, इस तरह के प्राणायाम की मनाही है, क्योंकि ऐसे भी वो क्रिया है, प्राणायाम तो है ही नहीं।
तो क्रिया की मनाही है, ये प्राणायाम है, आप इसको कीजिए और इससे आपको फर्क दिखेगा कि किस तरह से खासतौर पे Colitis की समस्या, Ulcer की समस्या, IBS की समस्या, पेट आंत का किसी तरह का रोग, पेट में सूजन की समस्या, अपचन की समस्या, ऐसे जिनको भी है वो सभी लोग इसको जरूर अपनाइए। और अगर परिवर्तन नहीं होता है तो मुझे शिकायत कर दीजिए, एकदम शिकायत मैं कर रहा हूं, क्योंकि मैं गारंटी है कि इस तरह से चीजों से परिवर्तित आएगा। ये चंद्र नाड़ी की एक्टिवेट करेगा। अब कई लोग बोलते हैं दूसरी दूसरी तरह की बातें हैं, लॉजिकल नहीं है, लॉजिक में आइए। और ये करके आप नाड़ी शोधन या अनुलोम विलोम प्राणायाम भी कर सकते हैं, या शांति से मेडिटेटिव होकर के बैठे रहिए, जो मैंने कहा कि भोजन के स्थल को देखते रहिए, तो ध्यान भी कर सकते हैं, इस तरह के प्राणायाम कर सकते हैं। और आखिर में अगर आपके पास समय की और मर्यादा हो, है अतिरिक्त समय, ऑफिस में बैठे हैं तो इतना ही करके कम से कम ऑफिस में ओंकार भ्रामरी में हो सकता है किसी को दिक्कतें हो, तो चुपचाप से बैठे रहिए। लोग गप मार रहे हैं, राजनीतिक बहस कर रहे हैं या एरियल के बारे में डिस्कस कर रहे हैं कि क्या मिलेगा इस बार, वो सब में आप मत फंसिए। जो मिलने वाला है आपके बहस से तो बढ़ने वाला है नहीं, उसमें समय मत गवाइए। आप चुपचाप से अपने कुर्सी पे बैठ जाइए और शांति से सांसों को देखिए या पेट में जो अनाज गया है उसको ऑब्जर्व कीजिए, देखिए उसको, उससे बहुत फर्क है। घर में है, तसल्ली है जीवन, ज्यादा काम नहीं है, तो शवासन को कर सकते हैं। भोजन के उपरांत इस तरह से लेट जाइए और बॉडी को ऑब्जर्वेशन करेंगे तो धीरे धीरे हर चीज शांत होता जाएगा, तो भोजन का अवशोषण ज्यादा होगा। बहुत कम समय है तो लेफ्ट साइड, जिसको वाम पुष्टि कहते हैं, कि बायां करवट भोजन के बाद लेट करके आप भोजन को, शरीर को देखें, पूरे शरीर को देखिए। इससे आपके जीवन में सुधार आएगा, मन तन शांत होगा और पाचन प्रक्रिया सुदृढ़ होगी और इस तरह के प्रॉब्लम से निजात मिलेगी। लेकिन एक दिन में नहीं। Yoga is not quick fix. अभी फेविकॉल का जोड़ है, लगाया जुड़ गया, ऐसा नहीं है। समय दीजिए, खराब चीजें होने में समय लगी है तो ठीक होने में और समय लगती है। इसलिए धैर्य पूर्वक इस अभ्यास को कीजिए और एक दिन भी अभ्यास करेंगे तो आपको फर्क दिखेगा और उस फर्क को कमेंट में जरूर विचार कीजिए। कैसा वीडियो लगा आप बताइए, और आपकी कोई भी और पेट आंतों से रिगार्डिंग, पाचन और अपचन से संबंधित कोई भी समस्या हो तो मुझे लिखित रूप से बताइए, आपको उसका जरूर जवाब दूंगा। धन्यवाद। बेहतरी के लिए, क्योंकि कई लोग पाचन की रोगों से, पेट आंत के रोगों से ग्रसित हैं, तो जनहित में कम से कम इतना कर दीजिए कि इसको आगे पीड़ित लोगों तक पहुंचाते रहिए। धन्यवाद। Vashistha Yoga Ashram से आज इतना ही। आपका जीवन मंगलमय हो। हरिओम।